Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि ब्लीच लगाने से पहले और बाद में क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। उससे पहले जो नए लोग हैं, जो मेरी वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन है उसको क्लिक करें। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उन्हें मैं thank you बोलना चाहूँगी। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। और ये वीडियो बिगनर्स के लिए है, जिनको ब्लीच के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, उनके लिए ये वीडियो यूजफुल है फ्रेंड्स। ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे कंपनी के ब्लीच मिल जाते हैं, आपकी स्किन को जो सूट करता है वही ब्लीच लगाना चाहिए। यदि आप घर में खुद से ब्लीच लगाते हैं तो ब्लीच लगाने से पहले चेहरे को अच्छे से साफ कर लें। क्लींजिंग या फेस वॉश से अपने स्किन को अच्छे से धो लेना चाहिए। और दूसरी बात, चेहरे पर हमेशा ब्लीच नहीं करनी चाहिए। कम से कम ब्लीच 20 से 30 दिनों का फ़र्क होना ज़रूरी है। ज़्यादा ब्लीच करने से चेहरे पर लालिमा या दाना जैसे चेहरे पर आ सकती है। और तीसरी बात यह है कि पहली बार चेहरे पर ब्लीच करते हैं तो अपनी बाहों पर या कान के पीछे थोड़ा सा ब्लीच लगाकर पैच टेस्ट कर लें कि कहीं इसका कोई रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। और चौथी बात, ब्लीच को लगाते समय ये बात का ध्यान रखें कि आँख, नाक और ओठ में ना जा पाए, नहीं जाना चाहिए। पांचवी बात, ब्लीच करने से तुरंत बाद धूप में जाने से बचें और यदि जाना ज़रूरी है तो चेहरे को धूप से बचा कर जाएं और चेहरे पर सनस्क्रीन अप्लाई ज़रूर करें। ब्लीच लगाने के बाद स्किन पर जलन या रेडनेस जैसी होती है तो आइस क्यूब लगाएं या एलोवेरा जेल चेहरे पर लगाकर 10 मिनट रखें, उसके बाद ठंडे पानी से धो लें। घर के पौधे से लिया हुआ एलोवेरा जेल और ज़्यादा अच्छा होता है, या फिर आप चंदन का पाउडर गुलाब जल से गाढ़ा घोल बनाकर भी चेहरे पर 10 मिनट तक रख सकते हैं। नारियल का तेल से भी 5 मिनट मसाज करने से चेहरे की जलन में राहत मिलती है। ब्लीच लगाने के बाद कम से कम 12 घंटे के बाद ही साबुन या फेस वॉश यूज करें। ब्लीच करने के बाद अच्छे कंपनी का मॉइस्चराइज़र या टोनर लगाएं। तो ये थी मेरी वीडियो फ्रेंड्स। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, तभी हम जान पाएंगे कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। और दूसरों को भी, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी वीडियो का लाभ मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Thank you, bye.